प्रसव है किसी महिला का वो सामानी ही हो, ऐसे कॉम्प्लिकिशन्स ना होंकि आपको सिजेरिन के जाना पड़े तो फिर क्या करना चाहिए? हम कहते हैं आप यह फिजियोलोजिकल चेंजिस हैं जैसे आप सोते हो उड़ते हो उसी तरीके से प्रेगनेंसी एक नॉर्मल फिजियोलोजिकल चेंज हो रहा है बॉड़ी में उसको आप नॉर्मल लीजे अब अपने रूटीन का घर का काम करिए अगर आप एक्सराइस नहीं कर रहे हैं तो आप ड्यूरिंग प्रेगनेंसी स्टार्ट करिए यूकि जितना आप चलते फिरते हैं एक्सराइस करते हैं आपके बॉड़ी में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और वो बच्चे के लिए भी इंपॉर्टन रहता है